Instagram professional page बनाने के लिए दोस्तों आपको सबसे पहले अपने Instagram के लॉगिन पेज पे आ जाना है यहाँ पर, और यहाँ पे आके आपको सबसे पहले जो है साइन अप पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको एक स्पेशल नेम जो है यूज़र नेम यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो हम कर लेते हैं यहाँ पे टाइप ए जी डॉट फूड। तो यहाँ पे हमने जो है स्पेशल नाम बना दिया है यूज़र नेम, और इसके बाद यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे जो है हम कंटिन्यू पे क्लिक कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे एंड यहाँ पे ऐड अकाउंट पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे आप पहुँच जाएंगे और यहाँ पे आपको अपना मोबाइल नंबर टाइप कर लेना है। तो हम कर लेते हैं यहाँ पे टाइप। इसके बाद अगर आपके पास ईमेल एड्रेस है तो आप ईमेल एड्रेस भी यहाँ पे एंटर कर सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे फ़ोन नंबर एंटर कर रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे हम पहुँच जाएंगे नेम एंड पासवर्ड। तो आप यहाँ पे जो है क्या नाम रखना चाहते हैं आप, वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है, जो भी आप अपना ब्रांड का नाम रखना चाहते हैं, जिस भी पेज का नाम आप रखना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे ए जी फूड के नाम से यहाँ पे पेज बना रहा हूँ, ठीक है। ये हमने टाइप कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पे पासवर्ड को एंटर करेंगे, कोई भी न्यू पासवर्ड आप बनाना चाहते हैं जिसको, उसको यहाँ पे एंटर कर दीजिएगा। अगर इसके बाद अगर आप चाहते हैं कि यही पासवर्ड आप जो है सेव करना चाहते हैं अपने फ़ोन में, तो यहाँ पे आप ब्लू टिक पे जो है क्लिक कर दीजिएगा, ताकि जो है ऑटोमेटिक आपके फ़ोन में जो है ये जो पासवर्ड है वो जो है हमेशा के लिए सेव रहे। और अगर आप नहीं चाहते हैं तो इसको भी आप अनटिक कर सकते हैं, लेकिन मैं इस पर टिक कर दूँगा। उसके बाद यहाँ पे जो है कंटिन्यू एंड यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आपको अपनी जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे आपको टाइप कर देनी है। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ डेट ऑफ बर्थ टाइप। तो यहाँ पे हमने डेट ऑफ बर्थ एंटर कर दी है। इसके बाद हम नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे सिंपल, एंड यहाँ पे साइन अप पे यहाँ पे हम क्लिक कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रजिस्टर्ड हो रहा है। तो यहाँ पे हम आ जाएंगे और यहाँ पे हम इसको स्किप कर लेंगे और यहाँ पे स्किप पे क्लिक कर लेंगे और यहाँ पे जो है हम इसको स्किप कर लेंगे, ठीक है। तो ये पेज हमारा बन के तैयार हो चुका है। अभी मैं यहाँ पे आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको पेज कुछ इस तरीके से देखने को मिलेगा। अब इसको हम सेटअप करेंगे, प्रोसेस में पूरा यहाँ पे आपको बता रहा हूँ कैसे आपको पूरा ये पेज सेटअप करना है। तो अभी हम यहाँ पे जो है सबसे पहले इस पेज पे यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर को अपलोड करेंगे, जो कि मैंने एक लोगो बना रखा है, ठीक है। स्पेशल जो हमारा पेज का लोगो होता है वो भी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ऐड प्रोफाइल पिक्चर पे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम न्यू प्रोफाइल फ़ोटो पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे ये रहा हमारा लोगो एंड यहाँ पे हम इसको इस तरीके से और इसे यहाँ पे अपलोड कर देंगे।
तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये हमारी प्रोफाइल पिक्चर अपलोड हो चुकी है। अब दोस्तों हम इस पेज में कुछ एडिट करेंगे, यानी इस पेज को प्रोफेशनल बनाएंगे ताकि जो भी विजिट करेगा ना इस पेज में तो उनको ये पेज जो है यूनिक सा लगे थोड़ा। अभी हम यहाँ पे एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नेम हमने एंटर कर रखा है। बायो में आप यहाँ पे कुछ भी एंटर कर सकते हैं, जो भी आपको टाइप करना है, डिस्क्रिप्शन जो होता है। तो मैंने यहाँ पे टाइप कर दिया है बायो में एंड यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आप जो है अपने लिंक को ऐड कर सकते हैं, आपकी वेबसाइट की लिंक है या आपकी यूट्यूब की लिंक है या फेसबुक की लिंक भी अगर आप है वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी जो है यूट्यूब की लिंक एंटर कर लेता हूँ, ठीक है। तो चलिए हम यूट्यूब पे चलते हैं एंड यहाँ पे हम अपना चैनल सर्च कर लेते हैं और ये रहा हमारा चैनल। यहाँ से हम शेयर करेंगे, कॉपी करेंगे इसको एंड यहाँ पे जाएंगे, यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे मैंने इसको ऐड कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अपने यूट्यूब की लिंक को ऐड किया हुआ है, ठीक है। तो आप कोई भी वेबसाइट वगैरह भी ऐड कर सकते हैं यहाँ पे। अब दोस्तों हमें इस पेज को प्रोफेशनल बनाने के लिए स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पे क्लिक करना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और ये पेज जो है आपका किस कैटेगरी का है, तो यहाँ पे जो है मेरा ये फूड के कैटेगरी का है। तो यहाँ पे जो भी कैटेगरी आपकी है वो आप यहाँ पे चूज़ कर लीजिएगा। तो यहाँ पे मैं जो है फूड ट्रक, ठीक है, फूड ट्रक पे क्लिक कर रहा हूँ। अगर आप डिस्प्ले करना चाहते हैं इस नेम को तो आप यहाँ पे इसको ऑन कर दीजिएगा, ये आपकी जो है प्रोफाइल पिक्चर में शो करेगा। तो मैंने यहाँ पे इसको ऑन कर दिया है। यहाँ पे डन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे हम आ जाएंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ पे दो कैटेगरी देखने को मिलेगी, एक तो यहाँ पे बिजनेस, एक यहाँ पे क्रिएटर। अगर आप पब्लिक फिगर हैं तो आप यहाँ पे इसको क्लिक कर सकते हैं क्रिएटर को, या आप आर्टिस्ट हैं या आप इन्फ्लुएंसर हैं तो यहाँ पे आप क्रिएटर पे क्लिक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपने जो है प्रोफेशनल कोई पेज बना रखा है किसी ब्रांड को लेकर तो यहाँ पे आप बिजनेस पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे बिजनेस पे क्लिक कर लिया है। अब यहाँ पे हम नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद यहाँ पे जो भी आपका ईमेल एड्रेस है वो आपको यहाँ पे टाइप कर लेना है। तो मैं यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ अपना ईमेल एड्रेस। अब इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्या करना है, अपना बिजनेस एड्रेस जो भी आपका है वो आपको यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। अगर आपको नहीं करना है तो आप इसे छोड़ भी सकते हैं। और यहाँ पे आपको एक Instagram ऑडियो कॉलिंग का दिखेगा। यहाँ पे अगर आप ऑडियो कॉल करना चाहते हैं Instagram से तो इसको आप ऑन कर सकते हैं, अगर नहीं करना चाहते ऑडियो कॉल तो इसको आप ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे अगर इस पूरी डिटेल को अगर आपको अपनी जो है प्रोफाइल में शो करवाना है तो इसको आप ऑन कर सकते हैं, ठीक है। और नहीं कराना चाहते, अगर आप इसको प्राइवेसी को सिक्योर रखने के लिए अगर आप इसको बंद रखना चाहते हैं तो इसे आप बंद ही कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे।
अब यहाँ पे जो है इसको आपको स्किप कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे फाइव स्टेप देखने को मिलेंगे, ये आपको कंप्लीट करना है, तभी ये प्रोफेशनल अकाउंट बन जाएगा। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ पे थोड़ा वेट करना है आपको और यहाँ पे आपको इनको देख लेना है पहले एक बार चेक करके। इसके बाद यहाँ पे आपको सिंपल यहाँ पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। अभी यहाँ पे थर्ड स्टेप पूरा हो चुका है। अभी हमें यहाँ पे चौथा स्टेप पूरा करेंगे, तो इसके लिए आपको share content to view insight पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जो है कोई भी पोस्ट एक जो है यहाँ पे क्रिएट पोस्ट पे क्लिक करेंगे आप। तो चलिए हम इसी को, इस वाले लोगों को यहाँ पे जो है लगा लेते हैं, ठीक है। और इसको हम एक पोस्ट बना देते हैं, ठीक है, सिंपल सी। तो ये हो चुका है, ठीक है। अभी ये भी हो चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे हमने फोर्थ स्टेप कंप्लीट कर दिया है। अब यहाँ पे फिफ्थ नंबर का जो स्टेप है वो ये है share content with view insight. तो यहाँ पे हमें जो है दो तीन पोस्ट जो है यहाँ पे क्रिएट करनी है, तभी जाके ये स्टेप पूरा होगा। चलिए यहाँ पे फटाफट से हम क्रिएट पोस्ट कर लेते हैं और कोई भी तीन चार पोस्ट यहाँ पे हम ऐड कर देते हैं, ठीक है। लीजिए अब दोस्तों यहाँ पे हमारे पांचों के पांचों स्टेप कंप्लीट हो चुका है। अब मैं आपको पेज को दिखा देता हूँ। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे जो आपको ये प्रोफेशनल डैशबोर्ड देखने को मिलेगा, इसका मतलब जो है ये आपका एक प्रोफेशनल पेज बन चुका है। और यहाँ पे आप क्लिक करेंगे जैसे, तो यहाँ पे आपको सारे टूल्स देखने को मिल जाएंगे। यहाँ पे अगर आप यहाँ पे अकाउंट इनसाइट पे क्लिक करेंगे, सी ऑल पे आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको इसको क्लोज कर लेना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 30 दिन के अंदर आपका अकाउंट कितने लोगों तक पहुँचा है और आपका ये पेज जो है कितने अकाउंट के साथ इंगेज कर रहा है और कितने आपके फॉलोअर हुए हैं, ये सब कुछ यहाँ पे आपको दिखा देगा। इसके बाद आपको क्या करना है, बैक हो जाना है और यहाँ पे इसको थोड़ा यूनिक बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एडिट पर क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको जो है ना कुछ यूनिक सा, मतलब आपको यहाँ पे अलग-अलग सब, मतलब थोड़ा स्टाइलिश, ठीक है, स्टाइलिश फॉन्ट लगाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, क्रोम ब्राउज़र में आपको जाना है, ठीक है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, टाइप कर लेना है फैंसी फॉन्ट जनरेटर। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप जो है सिंपल किसी भी साइट पे चले जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं जो है टाइप कर रहा हूँ, ठीक है, ए जी फूड, ये मैं टाइप कर रहा हूँ, ठीक है। और यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे बहुत सारे, यहाँ पे आपको यूनिक यूनिक से यहाँ पे फ़ॉन्ट देखने को मिलेंगे। तो चलिए यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर लेता हूँ, यहाँ से इसको हम कॉपी करेंगे एंड यहाँ पे हम इसको पेस्ट कर देंगे, ठीक है, पेस्ट। एंड इस तरीके से आप यहाँ पे यूनिक सा थोड़ा मतलब काफ़ी अच्छा लगता है ये पेज के ऊपर। और यहाँ से इस तरीके से अभी दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये पेज हमारा एकदम कंप्लीट हो चुका है। अभी मैं आपको एक एग्जांपल दिखा रहा हूँ अपने दूसरे पेज का कि आप कैसे बना सकते हैं अपना एक प्रोफेशनल पेज। चलिए यहाँ पे हम क्लिक कर लेते हैं, यहाँ पे मैं जो है यहाँ पे क्लिक करूँगा, ठीक है। और यहाँ पे हम जो है ये, ये भी हमारा एक पेज है पहाड़ी यार गौरव, एंड यहाँ पे मैं क्लिक कर देता हूँ।
और यहाँ पे भी ये एक प्रोफेशनल पेज है और कुछ इस तरीके से आप जो है बना सकते हैं अपना पेज, जो कि मैंने आपको दिखाया। यहाँ पे भी वो फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। प्रोफेशनल डैशबोर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। यहाँ पे अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने लोगों के साथ यहाँ पे सी ऑल पे अगर हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपको इस तरीके से दिखा देगा आपका जो पेज है कि कितने लोगों तक जो है तीस दिन के अंदर जो है दो हज़ार से ऊपर जो है हमारे ये प्रोफेशनल पेज पहुँचा है, रीच किया है। इसके बाद यहाँ पे अकाउंट्स के साथ कितने लोगों के साथ इंगेजमेंट किया है तो ये एक सौ चौवन लोग हैं। टोटल फॉलोवर कितने हैं तो ये यहाँ पे आपको शो हो जाएगा। एंड यहाँ पे आपको और भी बहुत सारी फीचर्स आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे स्टोरी आपने कितनी जो है ऐड की है, रील्स आपने कितने बनाए, वीडियोस वगैरह। और यहाँ पे आपको बहुत सारे जो है आपके कंटेंट आपको देखने को मिलेंगे। इसके बाद यहाँ पे आप जो है इस तरीके से यहाँ पे जो है देख सकते हैं मैंने किस तरीके से यहाँ पे जो है एक यूनिक सा जो है दे रखा है इस पेज को नाम से लेकर, इस तरीके से आप भी देख सकते हैं। और यहाँ पे आप जो है ना स्टोरी इस तरीके से भी आप ऐड कर सकते हैं। जो भी स्टोरी आप लगाते हो ना उसको यहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल में शो ज़रूर ऐड करें। ये बहुत इजी है। देखिए मैं आपको बता देता हूँ कैसे इसको आप ऐड कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको एक जो है फीचर देखने को मिलेगा यहाँ पे न्यू का, इस पर आप क्लिक करेंगे। जितनी भी आपने जो है एक दिन में जो है लगाई होगी स्टोरी, वो सब आपको पुरानी जितनी भी आपकी स्टोरी है तो वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगी। उसके बाद जैसे सपोज़ यहाँ पे जो है एक ये यहाँ पे है, ठीक है, मैं यहाँ पे ये हमारी पुरानी वाली स्टोरी है जो कि मैंने अभी तक लगाई थी पहले, तो यहाँ पे मैं इस पर क्लिक कर रहा हूँ, नेक्स्ट पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मैं इस पर एक जो है हाईलाइट का नाम दे रहा हूँ यहाँ पे सेव्स, ठीक है। एंड यहाँ पे हम इसको थोड़ा सा यूनिक करेंगे, ये लीजिए। एंड यहाँ पे आप जो है इसके ऊपर जो है फ़ोटो भी अपलोड कर सकते हैं। एडिट कवर पे क्लिक करेंगे एंड आपको यहाँ पे ये गैलरी का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे इस पर आपको क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको जो है एक फ़ोटो आप लेके आ सकते हैं, ठीक है। तो मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे जो भी फ़ोटो आपके पास है, लीजिए। यहाँ पे मैं इसको एंटर कर रहा हूँ और इस तरीके से एंड यहाँ पे डन पे क्लिक करके और ये मैंने यहाँ पे जो है इसको हाईलाइट कर दिया है अपने प्रोफेशनल पेज में। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे जो है हमारी इस हाईलाइट के ऊपर एक फ़ोटो भी, कवर फ़ोटो भी आ गई है और इसके नीचे जो नाम है वो भी आ गई है। तो इस तरीके से दोस्तों आप अपना एक प्रोफेशनल अकाउंट बना सकते हैं और डेली आपको एक पोस्ट यार ऐड करनी है ताकि आपका जो पेज है ना वो अच्छे से ग्रोथ कर पाए और सभी तक पहुंच पाए और आपके जो है ना अच्छे फॉलोअर बढ़ पाएंगे।